किसी द्वी घाती बहुपत के गुणांख वह उसके शुन्यक में संबंध बहुपत एक्स वर्ग रिंड पांच एक्स धन छे के शुन्यक तीन वह दो है तब इसके गुणनखन एक्स रिंड तीन वह एक्स रिंड दो है अर्थात x वर्ग रिंड 5x धन 6 बराबर एक गुणित कोश्टक में x रिंड 3 गुणित कोश्टक में x रिंड 2 अब बहुपद 4x वर्ग रिंड 4x धन 1 के गुणन खन्व शुन्यक पर विचार करते हैं हमें बहुपद 4x का वर्ग रिंड 4x धन 1 के गुणन खन्डन कर उसका शुन्यक ज्यात करना है तो चलिए हम इसका गुणन खन्डन कर लेते हैं 4x वर्ग रिंड 4x धन 1 को हम लिख सकते हैं 4x का वर्ग रिंड 2x धन 1 हम मध्य पत को दो भागों में विभाजित कर लिख सकते हैं रिंड 2x रिंड 2x क्यूंकि इनका गुणन फल जो है वो प्राप्थ होगा 4x का वर्ग जो कि प्रथम पद और अंतिम पद के गुड़न फल के बराबर है तो इस प्रकार हमें मिला 4X का वर्ग रिंड 2X, रिंड 2X धन 1 अब हम प्रथम दो पद और उसके अगले दो पदों का जोड़ा बना कर उसमें से उभैनिष्ट क्याद कर लेते हैं तो हमें इस प्रथम दो पद में क्या उभैनिष्ट दिखाई दे रहा है? 2X, कोश्टक में हम लिखेंगे 2X, रिंड 1 इन दो पदों में हम देख सकते हैं कि हमें उभैनिष्ट के रूप में केवल रिंड 1 प्राप्त होगा तो कोश्टक के अंदर बचेगा 2X, रिं 1 उभैनिष्ट है, तो इसे हम उभैनिष्ट ले लेते हैं और अंदर कोश्टक में प्रथम पद में बचेगा 2X और द्विती पद में बचेगा रिंड 1 इस प्रकार 4X का वर्ग रिंड 4X धन 1 का जो गुणनखन प्राप्त हुआ है वो है 2X रिं 1 गुणिद 2X रिं 1 अब यदि हम इन दोनों गुणनखन्डों में से 2 को उभैनिष्ट ले ले, तो हम किस प्रकार लिखेंगे? 2 यदि उभैनिष्ट रहेगा, तो ये होगा X रिं 1 बचे दो बिल्कुल इसी प्रकार यदि इस गुड़न खंड से भी 2 को उभेनिश ले लिया जाए तो हमें मिलेगा गुणित 2 कोश्टक में x रिन 1 बटे 2 याने की हल करने पर प्राप्त होगा तो दुनी 4 x रिन 1 बटे 2 गुणित कोश्टक में x रिन 1 बटे 2 अर्थात 4 x का वर्ख रिन 4 x रिन 1 बटे 2 गुणित कोश्टक में x रिन 1 बटे 2 है और इससे यहाँ भी इस पाश्ट होता है की इस बहुपत के एक बटे 2 एक बटे 2 जो है वो क्या है शून्यक है क्या एक्स रिन 1 बटे 2 और एक्स रिन 1 बटे 2 उसका गुणन खंड है तो एक बटे 2 और एक बटे 2 जो है वो दिये गए बहुपत के शून्यक है क्या एक्स रिन 5 धन 6 वो 4 एक्स रिन 4 धन 1 के गुणन खंड में कोई खास बात या पैटन दिखाई पड़ रहा है एक्स रिन 5 धन 6 में एक्स रिन का गुणांक 1 उसके एक गुणन खंड के रूप में लिखा है इसी प्रकार 4 एक्स वर्ग रिन 4 धन 1 में एक्स वर्ग का गुणांक 4 उसके एक गुणन खंड के रूप में लिखा है यानि हम बहुपत एक्स वर्ग धन B एक्स धन C को जिसके शून्यक अलफा वब बीटा हैं तथा A, B, C वास्त्विक संख्याएं जहां A का मान शून्य नहीं है को इस रूप में लिख सकते हैं A, X का वर्ग धन B, X धन C बराबर K गुणेत कोश्टक में एक्स रिन अलफा गुणेत कोश्टक में एक्स रिन बीटा और K बराबर A जहां K एक वास्त्विक संख्या है और K का मान शून्य नहीं है पुना A, X का वर्ग धन B, X धन C बराबर K, X वर्ग रिन के गुणेत अलफा धन बीटा गुणेत X धन के गुणेत अलफा गुणेत बीटा गुणेत बीटा गुणा करने पर इस सभीकरन के दोनों पक्षों के X वर्ग वा X के गुणांकों एवं अचर पदों के तुलना करने पर A बराबर K, B बराबर Rिन के गुणेत कोश्टक में अलफा धन बीटा C बराबर K गुणेत अलफा गुणेत बीटा B बटे Rिन के बराबर अलफा धन बीटा C बराबर अलफा गुणेत बीटा B बटे Rिन A बराबर अलफा धन बीटा अर्थात अलफा धन बीटा बराबर रिन B बराबर अवं अलफा गुणेत बीटा बराबर C बराबर A अन्शार हर में रिन एक का गुणा करने पर हम कह सकते हैं कि द्वी घाती बहुपत AX का वर्ग धन BX धन C में शुन्यकों का योगफल अलफा धन बीटा बराबर रिन X का गुणांक बटे X वर्ग का गुणांक तथा शुन्यकों का गुड़नफल अल्फा गुणित बीटा बराबर अचरपद बटे एक्स वर्ग का गुड़ांक बहुपद के शुन्यकों एवं गुड़ांकों के सम्बंद को कुछ उधारनों से समझते हैं उधारन चूबिस बहुपद छे एक्सकी घाद दो धन 13 एक्स धन साथ के शुन्यकों का योगफल एवं गुड़नफल ग्यात कीजी हल बहुपद छे एक्सकी घाद दो धन 13 एक्स धन साथ की तुलना सबसे पहले हम A X की घाद 2 धन B X धन C से करने पर हमें A का मान क्या मिलेंगा A बराबर 6, B बराबर 13 और C बराबर 7 चुकि हम जानते हैं कि शुन्यको का योगफल का योगफल क्या होता है? रिन B बटा A तो इसी लिए शुन्यको का योगफल बराबर शुन्यको का योगफल बराबर अब रिन की जगा हम रिन रखेंगे B का मान हमारे पास 13 है तो हम B के स्थान पे 13 लिखेंगे रिन 13 बटा A का मान है 6 तो रिन 13 बटा 6 तो शुन्यको का योगफल हमें प्राब्त हुआ रिन 13 बटा 6 फिर से देखिए चुकि हम जानते हैं कि शुन्यको का शुन्यको का गुरन फल बराबर होता है C बटा A तो इसलिए शुन्यको का का गुणन फल बराबर C का माना है हमारे पास 7 बटा A का माना है हमारे पास 6 तो इस तरह से शुन्यको का गुणन फल हमें प्राप्त हुआ 7 बटा 6 तो हमने देखा कि शुन्यको का योग फल बराबर हमने प्राप्त किया रिंड 13 बटा 6 और इसी तरह से हमने शुन्यको का गुणन फल प्राप्त किया साथ बटा छे तो हमने दिये गए बहुपाद के गुण योगफल रिंड तेरा बटा छे और गुणन फल साथ बटा छे प्राप्त किया या इस प्रश्न का हल होगा उधारण पच्चिस बहुपाद चार एक्स की घाद दो धन चार वर्गमूल तीन एक्स धन तीन के शुन्यको का योगफल एवं गुणन फल ग्याद कीजिए हल बहुपाद चार एक्स की घाद दो धन चार वर्गमूल तीन एक्स धन तीन की तुलना हम एक्स की घाद दो धन बी एक्स धन तीन से करेंगे तीन से करने पर हमें एक अमान क्या मिलेगा या चार एक अमान चार है या उसी तरह से एक्स का जो गड़ांक है भी यहां पर भी है तो भी कमान क्या है चार वर्गमूल तीन और उसी तरह से सी कमान है मारे पास तीन अब चुकि हम जानते हैं कि शुन्यको का शुन्यको का योगफल का योगफल जो होता है वह क्या है रिण बीबटा ए बराबर इसलिए शुन्यको का शुन्यको का योगफल बराबर रिण का रिण बी का मान हमने हमारे पास है चार वर मुल तीन बटा ए का मान है चार चार को उपर अंश और हर से काटने पर हमें प्राप्त होंगा रिण बर्मूल तीन तो यह हैं शुन्यको का योगफल है फिर हम जानते हैं चुकि शुन्यको का शुन्यको का गुड़न फल बराबर सी बटाए तो इसलिए शुन्यको का गुड़न फल बराबर सी कमान यहां पर तीन है हमने उपर ग्यात किया है और एक कमान चार है तो शुन्यको का गुड़न फल बराबर तीन बटा चार तो इस तरह से हमने शुन्यको का योगफल बराबर ग्यात किया रिण वर्गमुल तीन और गुड़न फल ग्यात किया हमने तीन बटा चार तो इस तरह से यह इस प्रश्न का हल है कि योगफल शुन्यको का योगफल रिण वर्गमुल तीन और गुड़न फल बराबर तीन बटा चार यह इस प्रश्न का हल होगा होगा सोचे एवं चर्चा करें पहला क्या शून्य ग्यात होने पर बहुपद ग्यात कर सकते हैं कोई दो मान लेकर बहुपद बनाईए